जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, और विवादों की राख से जो बारूद बने उसे ही सियासत का विश्वनाथ कहते हैं। टीवी नाइन भारतवर्ष के इस मेगा शो में हमारे आज के मेहमान हैं बॉलीवुड के बेताज बादशाह रहे, BJP की अटल सरकार के काली चरण रहे, लेकिन अब अब सियासी मैदान में BJP के जानी दुश्मन कहे जाते हैं, जो Congress के हाथ से निकले और अब ममता बनर्जी के मेरे अपने हो गए। स्वागत करते हैं देश के बिहारी बाबू शॉटगन सिन्हा, टीएमसी के लोकसभा सांसद Shatrughan Sinha का।
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. I sorry,
शत्रु जी अपने चिर परिचित अंदाज में, लेकिन शत्रु जी आज हम भी पूरी तैयारी से आए हैं, पूरी तैयारी से, और आपको किसी भी सवाल में हम खामोश नहीं कहने देंगे।
वो तो दिख रहा है। नहीं, बिल्कुल नहीं।
<laughs> और हां, इस शो के बाद हमारी ऑडियंस ये जरूर कहती नजर आएगी कि आज टीवी नाइन भारतवर्ष में छेनू आया था। मेरे साथ यहां पर आप देख रहे हैं पूरा दल बल, पूरा दस्ता, पूरी फौज यहां मौजूद है मेरे कलीग्स की, और ये अपने अपने स्पेसिफिक टॉपिक्स पर आज Shatrughan Sinha साहब से सवाल करने वाले हैं। इन सब के पास जो सवाल हैं वो आपको इनके साथ ही यहां इस तस्वीर में नजर आ जाएंगे। उनके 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 नामों के साथ उनका जो टॉपिक है वो किस पर सवाल करने वाले हैं यहां आपको इस समय स्क्रीन में नजर आ रहे हैं। और इसके अलावा ये मेरे कलीग्स तो इस समय पूरी तैयारी के साथ हैं ही, लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, उधर भी उस पार भी देखिए जरा, उधर निगाह डालिए, हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकारों का पूरा एक दस्ता मौजूद है और साथ में फिल्म क्रिटिक भी मौजूद है। बहुत स्वागत करता हूं आप सबका और आप प्यारी ऑडियंस का भी। मुझे मालूम है आप बहुत बहुत एंजॉय करने वाले हैं शो, बिल्कुल वैसे जैसे सर की किसी भी फिल्म को आपने आज तक एंजॉय किया। एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए। शत्रुघ्न सर, आप आपका नाम शत्रुघ्न है ये सब जानते हैं, लेकिन आप चार भाई हैं और उनका नाम राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न है, ये मुझे नहीं मालूम कितने लोग जानते हैं। और साथ में ये कि आपके दो बेटे हैं, एक का नाम लव और दूसरे का नाम कुश है, और ये भी कि आपके घर का नाम रामायण है। इसलिए मैं इसी मुद्दे के साथ आज शुरू करना चाहता हूं। विवाद इस बात पर है कि रामचरित की रामचरितमानस की चौपाइयां समाज में विभाजन पैदा कर रही हैं, ऐसा कुछ लोगों का मानना है। आपका क्या मानना है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आप लोगों का, तमाम tv nine का, tv nine Bharatvarsh का, जितने हमारे विद्वान मित्रगण आए हुए हैं यहाँ पे, जितने हमारे बड़े बड़े वरिष्ठ पत्रकार जन हैं और हमारे वुमेन एम्पावरमेंट के दौर पे जितने लोग यहाँ बैठी हैं, चाहे निधि हैं कि प्रीति हैं कि हमारी सुमेरा हैं कि बाकी आप तमाम लोग,
क्या बात है सर, क्या मेमोरी है आपकी, I must say.
Dinesh Dinesh ji आपका नाम भी ले रहा था, तो मैं सबका स्वागत करता हूँ।
<laughs>
और दिनेश जी आपको कहना चाहूँगा कि हाँ, आपकी बात में दम है। हम चार भाई हैं, Ram, Lakhan, Bharat, Shatrughan, doctor Ram Sinha, doctor Lakhan Sinha, doctor Bharat Sinha. मैं तो खैर कंपाउंडर बनने के लायक नहीं था, इसलिए मेरे नाम के आगे डॉक्टर नहीं लग सका, प्रीफिक्स नहीं लगा। और मैं Shatrughan Sinha, ये बात अलग है कि जो डॉक्टर नहीं बन सका, एक दिन देश में भारत का स्वास्थ्य मंत्री बन गया, हेल्थ मिनिस्टर बन गया। कभी कभी डेमोक्रेसी में ऐसा होता है।
लेकिन जब आप कह रहे हैं कि ऐसा भी होता है कि जो कंपाउंडर बनने लायक नहीं था वो स्वास्थ्य मंत्री बन जाता है, तो जब एक चाय वाला पी एम बन जाता है तो हल्ला क्यों होता है सर?
हाँ, पहली बात तो मुझे यकीन ही नहीं है इस बात का, ये प्रोपेगेंडा है कि चाय वाला पी एम बना है। ना चाय कभी बेची है, मुझे नहीं लगता उनको चाय बनाने भी आती होगी, लेकिन अब हल्ला है कि चाय पे प्रमोशन किया गया, इसीलिए कई लोग कहते हैं प्रधानमंत्री हैं कि प्रचार मंत्री हैं। ये प्रचार किया गया है कि चाय बेचते थे। कब चाय बेचा? कोई क्लास फेलो उनका आज तक मिला है? कोई चाय बेचने वाला उनका कोई सहपाठी या कोई आदमी है जो कह सकता है कि हमने चाय बेचते हुए उनको देखा है, कहीं सुना? जिस वक्त उस स्टेशन की बात करते हैं कुछ लोग करते हैं उनके, उस वक्त तो वो स्टेशन पैदा भी नहीं हुआ था वहाँ पे। तो ये बात, लेकिन फिर भी आप कह सकते, आपकी बात में दिनेश जी दम है कि अगर कंपाउंडर के लायक नहीं है वो हेल्थ मिनिस्टर बन सकता है, तो मैं समझता हूँ कि कोई चाय बेचने वाला भी प्रधानमंत्री बन सकता है, क्यों नहीं बन सकता है। लेकिन मैं एक चीज़, एक ख़ास मुद्दे पे आपका आपको आकर्षित कर रहा था कि यहाँ पे जब मैं रामायण में, मकान का नाम रामायण है, बच्चे भी आपने कहा लव कुश हैं, एक बेटी है सोनाक्षी है, लेकिन मनोज कुमार जो बहुत बड़े फिल्म मेकर हैं और बहुत बड़े भाई समान हैं, one of the best film makers, अफसोस है कि उनको आज तक कोई पद्म भूषण या भारत रत्न वगैरह नहीं मिला जो उनको ज़रूर मिलना चाहिए था। वो मनोज कुमार साहब ने एक बार कहा था मेरे बारे में, शत्रुघ्न अपनी लेट लतीफ़ी के लिए बहुत मशहूर है या बदनाम है। शत्रुघ्न लेट लतीफ़ है, इसीलिए रामायण में इसकी एंट्री शत्रुघ्न बनके हुई, समय पे आता तो राम बनकर पैदा होता। तो ये मन, मनोज जी मन
सर लेकिन अखिलेश यादव कहते हैं कि रामचरितमानस पर बैन लगना चाहिए, आप समाजवादी पार्टी के स्टैंड के साथ हैं या खिलाफ हैं?
देखिए, मैं इस इस विषय का विद्वान नहीं हूँ और मैं इस कंट्रोवर्सी को इतनी जल्दी इसमें हवा नहीं देना चाहता, इतना जल्दी इसको नहीं फैलाना चाहता हूँ। मैंने ना उस सब्जेक्ट को पढ़ा है ढंग से, हालांकि रामायणवासी हूँ, लेकिन मैं उतना विद्वान नहीं हूँ। मेरे परिवार में और बहुत लोग, माता पिता ये सब जो गुजर गए स्वर्गीय, वो लोग बहुत इसके कायल थे, बहुत ही मानते थे, बहुत ही पढ़ते लिखते थे। मेरा उतना नहीं है। मैं सर्वधर्म समभाव में विश्वास रखता हूँ, सर्व जाति समभाव में, सर्व जात समभाव में मैं विश्वास रखता हूँ। इसलिए मैं नहीं चाहूँगा कि ऐसी किसी कंट्रोवर्सी को मैं हवा दूँ जिसकी वजह से कहीं समाज में या जाति या ज़ात में विभाजन हो।
लेकिन आपके घर में श्री रामचरितमानस होगी निश्चित रूप से, पूजा का जो आपका घर होगा उसमें निश्चित रूप से रखी होगी। और वैसे में यह बात कही जा रही है तो मैं चाहता था कि आप इसमें बेबाक होकर बोले, लेकिन सुमेरा पूरी पढ़ाई करके आई है इस मामले में। आप कह रहे हैं कि मैं
सुमेरा तो बहुत गुणी है, विद्वान है, बहुत अच्छी है, वो समझदार है, मैच्योर्ड है सुमेरा। सुमेरा करके आई है तो मुझ पर बी काइंड टू मी, थोड़ा, थोड़ा मेरा ख्याल रखते हुए।
जी।
रामचरितमानस पे भी अगर हम उसकी डिटेल में ना भी जाएं तो आप राजनेता तो हैं और राजनीति आप करते रहे हैं। इसके इर्द गिर्द अब हो रही है राजनीति, इस मुद्दे पर राजनीति हो रही है और कहा यह जा रहा है कि इसके जरिए क्या वापस एक बार फिर अगड़ा पिछड़ा की राजनीति को एक बार फिर हवा देने की कोशिश है क्या दो हज़ार चौबीस के पहले? तो क्या दो हज़ार चौबीस के पहले इस मुद्दे को या इस तरह के मुद्दों को सामने रखकर अगड़ा पिछड़ा की राजनीति को फिर हवा देने की कोशिश है?
सुमेरा, इस मामले में उनसे सवाल करें तो ज़्यादा बेहतर होगा जिन लोगों ने समाज को बांटने की कोशिश की है, जिन्होंने धर्म के नाम पे हिंदू मुसलमान में अलग समुदायों में झगड़ा कराने की कोशिश की है, जिनके पास कुछ अपना विषय नहीं होता है, मुद्दे नहीं होते हैं, तो इन मुद्दों को गर्म किया जाता है ध्यान भटकाने के लिए मुद्दों से और लोगों को एक दूसरे से दूर करने के लिए। जाति में भी ये देखा गया है और ज़ात में भी देखा गया। अगड़ा पिछड़ा, इस पर मुझे मैं सबको देखता हूँ भारत माँ के संतान की तरह, और जो मेरी नज़रों में भारत माँ की संतान है वो हमारा अपना है और हम उसे अपने सीने से लगाते हैं, बस।
लेकिन शत्रु जी, अभी जो इस मुद्दे को उठा रहे हैं वो समाजवादी पार्टी उठा रही है। अभी अगर इस मुद्दे को उठा रहे हैं तो वो जिनको आप कह रहे हैं या जिनकी तरफ आपका इशारा है कि वो विभाजन की राजनीति कर रहे हैं, वो नहीं उठा रहे हैं। मोहन भागवत जी ने तो बयान भी दे दिया, उन्होंने कहा कि पंडितों ने बनाई, भगवान ने नहीं बनाई थी जातियां। पहले तो उस पर आपका क्या पक्ष है? ये पंडित और ब्राह्मण क्या अलग अलग हैं? पंडित और विद्वान जो वो फर्क बताने की कोशिश कर रहे हैं।
<laughs> पर हो सकता है पर्यायवाची शब्द भी हो। कई लोग पंडित जो विद्वान को ही पंडित कहते हैं, और अक्सर देखा गया है जो पंडित हैं वो बहुत विद्वान होते हैं, ऐसा देखा गया है। कई लोग, आपको सिर्फ पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात नहीं कर रहा हूँ, वो तो थे ही बहुत विद्वान, लेकिन मैं पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात कर रहा हूँ। और बहुत सारे लोग ऐसे पंडित रहे जो विद्वान रहे, और विद्वान जो है वो पंडित रहे। तो ये पर्यायवाची शब्द भी हो सकता है। मैं मोहन भागवत जी का बहुत आदर करता हूँ, तो मैं अभी चूँकि उनके बयान को देखा नहीं है, सुना नहीं है, अभी आपने कहा, तो मैं उस पर कुछ बोल नहीं सकता हूँ। रही बात अखिलेश यादव की, अखिलेश यादव बहुत डायनेमिक है, बहुत डैशिंग है, बहुत होनहार है, बहुत समझदार है, बहुत लोकप्रिय है, उसकी बहुत ही लोकप्रियता है। और अखिलेश यादव ऐसा है जिसके अंदर में आप यूपी का क्यों, कुछ हद तक भारत का भविष्य भी देख सकते हैं आप, ऐसा है उसके अंदर अखिलेश यादव सक्षम है। अब उसने जो कहा है, क्यों कहा है, मैं जब तक इसको नहीं समझूंगा तब तक मैं अखिलेश यादव की बात का ना तो खंडन कर सकता हूं और ना ही समर्थन कर सकता हूं।
मेरे बाकी के जो आ, साथी हैं वो आपसे बात करने के लिए बेकरार हैं, लेकिन जरा ये देखिए, यहां पर Shatrughan Sinha, पांच एंकर और इतने सारे हमारे जो गेस्ट्स हैं उनके साथ आज जो बातचीत का सिलसिला वो आगे बढ़ने वाला है। लेकिन यहां पर ये rapid fire Shatrughan Sinha sir के साथ एक बार, इससे ये लोभ हम संवरण नहीं कर पा रहे। जरा देखिए, देश की दीदी नंबर वन कौन? देश की दीदी नंबर वन कौन? शत्रुघ्न सर, और जो ये वस्तुनिष्ठ सवाल है, इसमें विकल्प जो है वो है प्रियंका गांधी, ममता बनर्जी, स्मृति ईरानी। आपका जवाब सर।
कमाल है, अभी ममता जी के छोड़कर आप बाकियों को मेरा दी, मेरी दीदी बनाओगे आप?
देश की दीदी, देश की दीदी कौन? सवाल ये था सर। प्रियंका गांधी, ममता बनर्जी, स्मृति ईरानी, देश की दीदी नंबर वन कौन?
देखिए, पूरे जगत की या देश की भी अगर कोई दीदी मानी जाती हैं और जानी जाती हैं तो वो है ममता बनर्जी।
एक चुनना है कोई। चलिए, ममता बनर्जी, ये इस पर मोहर लग गई। लेकिन अगला अगला सवाल क्या है रैपिड फायर का? दो हज़ार चौबीस में विपक्ष का पीएम उम्मीदवार कौन? ये चेहरे सामने है, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, नीतीश कुमार या अरविंद केजरीवाल। कौन सा चेहरा पीएम पद के उम्मीदवार के तौर पर विपक्ष का सर?
देखिए, इसमें तमाम लोग या ख़ासकर कई सारे लोग बहुत ही सक्षम हैं, बहुत ही काबिल हैं, एबल हैं, कैपेबल हैं, रिस्पेक्टेबल हैं, लेकिन देश का प्रधानमंत्री कौन बनेगा, इन्हें अपने उम्मीदवार कौन, मैं तो कहता हूँ दावेदार कौन होगा, इसका अंतोगत्वा फैसला भारत की जनता करेगी।
हम्म मतलब कोई एक नाम आप इसमें से नहीं लेंगे?
कोई आवश्यकता नहीं है। मैं इतना कह सकता हूँ, अगर राहुल गांधी की भारत या जोड़ो यात्रा अगर बहुत कामयाब हुई है, वो फ्रंट रनर बन के आज दिख रहे हैं, तो ममता बनर्जी, जो मैं शुरू से कहता था और आज भी कह रहा हूँ, वो दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन में ज़रूर देश में एक गेम चेंजर बन के खड़ी होगी।
चलिए अब आपको हिंट्स लेने पड़ेंगे। दो नाम इसमें से ले दिए गए, राहुल गांधी, ममता बनर्जी। अब इसमें से कौन फ्रंट रनर होगा, उन्होंने उसके लिए टाइम एक तरीके से टाइम जवाब देगा कह दिया है। अब जरा अगला सवाल देखिए। अगला सवाल हमारा यह है और इसमें Shatrughan Sinha जी क्या कहते हैं, बेहतर प्रधानमंत्री कौन है शत्रु सर, नरेंद्र मोदी या मनमोहन सिंह?
अरे ये तो कोई कहने की बात है, विद ड्यू रिस्पेक्ट, हालांकि नरेंद्र मोदी हमारे मित्र हैं, सोसाइटी के फ्रेंड हैं, हम सब कदर करते हैं, इसलिए कि भारत के प्रधानमंत्री तो हमारे भी प्रधानमंत्री हैं, लेकिन अगर सबसे काबिल कौन है, सबसे होनहार कौन है, सबसे ज़्यादा दुनिया में किसकी कदर हुई है, उसके अर्थशास्त्र से लेके उनके मैनेजमेंट से लेके हर चीज़ की, तो इवेंट मैनेजमेंट वो नहीं करते रहे, इवेंट मैनेजमेंट हमारे मित्र करते रहे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। मैं कहूँगा नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी जी, मैंने कहूँगा मनमोहन सिंह जी, बहुत विद्वान, गजब के, विश्व विश्व ख्याति प्राप्त, ऐसा आदमी बिरला ही पैदा होता है, बहुत बढ़िया।
ऑडियंस को लगता है जैसे बहुत या तो मंत्रमुग्ध होकर आपकी बातें सुन रही है और या फिर उसका ध्यान कहीं और है। और देखिए सियासत की डगर कितनी रपटीली होती है, मनमोहन सिंह के बारे में पूरी बात कहते कहते नरेंद्र मोदी का नाम ले गए Shatrughan Sinha सर। अब देखते हैं जरा क्या करते हैं। अब देखिए जरा बेहतर प्रधानमंत्री के कौन के बाद अब अगला सवाल कौन। बिहार के लिए, बिहार के लिए जिस जगह से Shatrughan Sinha सर आते हैं उसके लिए बेस्ट कौन? बिहार के लिए नीतीश कुमार बेस्ट है या तेजस्वी यादव? एक नाम लीजिएगा सर।
पहले इसके पहले रिस्पॉन्ड कर दूं कि आपने कहा दोनों का नाम लेते लेते, मनमोहन सिंह का नाम लेते लेते मैं नरेंद्र मोदी जी का नाम ले लिया मैंने। आप समझने की कोशिश, ये दोनों हैं मेरे अपने।
अरे क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात। सियासत में
और और यहाँ पे कहना चाहूँगा कि तेजस्वी यादव बहुत ही योग्य है, बहुत हुनर है इसके अंदर और इसकी बहुत फॉलोइंग है। तेजस्वी यादव बहुत अच्छा कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे मित्र बिहार के मुख्यमंत्री जो हैं नीतीश कुमार जी, उन्होंने खुद कहा है कि अब जो है बिहार का भविष्य या भार राजनीति का ही नहीं सरकार का भार अब ये संभालेंगे तेजस्वी यादव। तो उन्होंने खुद अपना इन पे इनके ऊपर चादर डाल दिया है कि अब ये
बहुत बड़ी बात कह रहे हैं Shatrughan Sinha सर। आप लोगों ने भी अगर मार्क की हो तो ताली बजा सकते हैं। उन्होंने कहा कि अब तो नीतीश खुद कह रहे हैं कि भार तेजस्वी संभालेंगे। लेकिन सर बहरहाल मैं आपके पास दोबारा लौटता हूं अगला सवाल लेकर। बेहतर कलाकार कौन? यह एक बड़ा ट्रिकी सवाल है। बेहतर कलाकार कौन, Shatrughan Sinha या अमिताभ बच्चन?
जाहिर है Shatrughan Sinha.
ये, ये बात अलग है कि Shatrughan Sinha पा के बाद और बहुत सारी अच्छी अच्छी फिल्मों के बाद अमिताभ बच्चन को मानते हैं बेहतर, ये अलग बात है।
क्या बात।
हमारे दोस्त हैं हमारे दोस्त हैं अमिताभ बच्चन, हमारे चंद लोग जो हालांकि मुझसे सीनियर हैं, लेकिन संघर्ष के दिनों में फिल्मों में मुझसे थोड़े जूनियर हैं, थोड़े, लेकिन हम लोगों ने साथ करीब करीब संघर्ष किया है, बहुत पुराने दोस्त रहे हैं। और ये मैं आपके सामने नहीं, मैं उनके सामने भी कह चुका हूँ कि जहाँ तक सवाल है कि कौन कौन मानता है अपने को बेहतर कलाकार, तो मैं मानता हूँ अपने आप को, लेकिन दुनिया मानती है। लेकिन दुनिया भले मुझे मानती हो, मैं मानता हूँ अमिताभ बच्चन को सबसे बेहतरीन कलाकार।
अमिताभ बच्चन को Shatrughan Sinha खुद सबसे बेहतरीन कलाकार मानते हैं। जब मैं आपके लिए कह रहा था कि मैं आपको एक ट्रैप की तरफ ले जा रहा हूं, इस कारपेट में मेरा पैर फंसा और मैं गिरते गिरते बचा। तो आप जो अगली बार है बड़ा सावधान होकर मैं रहने वाला हूं, दूसरों के लिए खड्डा नहीं खोदना चाहिए कहते हैं, लेकिन कुछ एक चीजें हैं उसको आप ट्रैप के तौर पर मत लीजिएगा।
अरे बाप,
अब आगे देखिए दो हज़ार चौबीस में चेहरा कौन सा होगा विपक्ष की राजनीति का, इसको लेकर बड़े स्पेसिफिक सवाल Shatrughan Sinha सर से अब होने वाले हैं।
मैं पूछ रही हूँ शत्रुघ्न जी नमस्कार, निधि हूँ मैं, और दो हज़ार चौबीस की राजनीति के कॉन्टेक्स्ट में आपने कहा ममता बनर्जी बहुत विद्वान हैं और एक बड़ी लीडर के तौर पर उभर रही हैं। आपने कहा अखिलेश यादव बहुत सक्षम हैं। आप कह चुके हैं कि राहुल गांधी बहुत काबिल हैं। तो मोदी वर्सेस कौन है दो हज़ार चौबीस में?
मोदी वर्सेस अपोजिशन है। और मैं एक चीज़ और थोड़ा सा खुलासा कर सकूँ, मैं कोई आपकी तरह एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन आपने चूंकि कहा है freedom of expression, freedom of speech का ज़माना है ये, जैसे आपकी तरह आप आप लोगों को देख के कह सकता हूँ कि वुमेन एम्पावरमेंट का ज़माना है ज़माना है, तो मैं कह सकता हूँ कि अपोजिशन से होगा। और इसमें ये कहने का ज़रूरत कहने की अब ज़रूरत नहीं, घिसी पिटी बातों को लेके आते हैं, अरे बट अपोजिशन का चेहरा कौन होगा, और ये सब तुम लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं। After Nehru who, after Lal Bahadur Shastri who, after Indira Gandhi who,
लेकिन लेकिन opposition में एक चेहरा नहीं है, सब नेता हैं।
होगा, कोई बात नहीं अब
अखिलेश यादव, के सी आर थर्ड फ्रंट के लिए कोशिश कर रहे हैं, कई मंच पर साथ हम देख रहे हैं केजरीवाल को, अखिलेश यादव को, ममता बनर्जी भी के सी आर के मंच में दिखी, नीतीश कुमार भी।
मैं आसान कर देता हूं आपकी बात। इतने सारे एस्पिरेशंस हैं इस खेमे में, हर कोई प्रधानमंत्री बनना चाहता है और ऐसे में एकता बन नहीं पाती सर।
नहीं, कोई बात नहीं, बन जाएगा, वक्त आएगा, अपने आप हो जाएगा। क्योंकि आप ये समझने की कोशिश कीजिए दिनेश जी, यहाँ पे ये लोग जो हैं, एक तरफ इनकी कितनी यूनिटी है, किस हद तक यूनिटी है और कितनी सीटों से यूनिटी रंग लाएगी, वो तो बात की बात है। पहली बात है, जो भी प्रधानमंत्री होता है, चाहे जिसके बारे में बातें हो रही हैं और जिसके बारे में लोग देख कर सुन कर और कह के अपोजिशन तैयार कर रहे हैं पूरा, पहले उनको देखिए कि उनकी कहाँ कहाँ गेन होती है।
ठीक है,
लेकिन ममता दीदी क्या राहुल गांधी के नाम पे सहमत हैं?
मैं बताने वाला कौन हूं? यहाँ इतने बड़े बड़े बैठे हुए पत्रकार लोग बताएंगे।
जो बैठे हुए हैं उनके पास आ जाते हैं। अवधेश जी बैठे हुए हैं, देखिए बहुत देर से, ये बाउंसर है, गुगली है, दूसरा है, क्या है, अब देख लेते हैं।
बाउंसर गूगल नहीं, सामान्य सा सवाल है। मैं नौ अप्रैल दो हज़ार उन्नीस का आपका एक बयान देख रहा था जिसमें आप Congress में आने के बाद आप बता रहे थे टेलीविज़न पर कि मैं जोश में नहीं होश में काम करता हूं और मैं वफादार हूं, अगर Congress में आया हूं तो लंबे समय तक यहां रहूंगा। लेकिन हम लोगों ने देखा कि साल के अंदर आप तृणमूल Congress में चले गए। तो उस बयान के क्या मायने थे? आप कितने वफादार रहे Congress के प्रति?
वफादारी वफादारी तो आप मेरे यहाँ तक देख रहे हैं कि मैं अकेला आदमी हूँ जो Congress से जाने के बाद भी अभी तक मैंने Congress की कोई शिकायत नहीं की है। ये नहीं कहा क्यों गया हूँ Congress से, हमने कहा जाने दो, उनको भी इस वक्त ज़ख्मों में मरहम की ज़रूरत है, वो उनका अच्छा दौर नहीं गुजर रहा, मैं उनके ख़िलाफ़ अब कुछ नहीं बोलूँगा। शांति से एक नई दिशा में, लेकिन सही दिशा में आया। आपको तो पता होगा कि ममता जी से मेरी बहुत पुरानी, बहुत पुराना अफेक्शन रहा है, जान पहचान रहा है, मैं उनका बहुत कायल रहा हूँ। इनफैक्ट देश के नेताओं में अगर सही मायनों में जयप्रकाश नारायण जी से, जिनसे मैं प्रभावित होकर आया, उसके बाद किसी नेता का की सिंप्लिसिटी का, किसी नेता के विजन का, किसी नेता की ईमानदार छवि का, किसी नेता के वो कर्मठता का, कैपेबिलिटी का अगर मैं कायल रहा हूँ तो ममता बनर्जी का रहा हूँ।
मैं अब आगे एक सवाल आपसे पंकज झा पूछने वाले हैं, मैं जरा इसके और इलेबोरेशन पर आऊंगा, लेकिन पहले पंकज।
Shatrughan जी एक बात बताइए कि
मैं समझ गया पंकज झा क्या पूछेंगे।
अभी आप कह रहे थे तमाम लोगों के बारे में, तेजस्वी से लेकर नीतीश, ममता, राहुल गांधी, क्या आप नीतीश कुमार को नहीं मानते कि पी एम मटेरियल हैं? वो वो भी आपके मित्र हैं।
झा जी, इसका जवाब मैं पहले कई बार देख चुका हूं, दे चुका हूं, और आज
नहीं, आपने कंफ्यूज कर दिया, आपने कंफ्यूज कर दिया, राहुल गांधी के लिए भी कहा, ममता बनर्जी के लिए भी कहा, इसीलिए पूरा कंफ्यूजन आप ही फैला रहे हैं।
मैं क्लैरिटी दे रहा हूं, आपको कंफ्यूजन लग रहा है, इसलिए कि आप वो सुनना चाहते हैं जो आपने ठान रखी है। आप सुनना चाहते हैं कि मैं वही बोलूं, वो नहीं होगा, मैं बता देता हूं। और यहाँ इतनी अच्छी ऑडियंस बैठी है, लोग बैठे हैं, मैंने कहा था कहा था और आज भी कहता हूं, नीतीश कुमार में क्यों कमी है, नीतीश कुमार में क्यों नहीं वो क्षमता है, क्षमता। अब उसके बाद वो चाहिए रूले टेबल पर नंबर आना चाहिए, बाईस नंबर, नौ नंबर, बारह नंबर, बत्तीस नंबर जो खेलते हैं वो बनेंगे, तो आप भी बन सकते हैं, हम भी बन सकते हैं।
राइट, जिसके पास नंबर वो बनेगा सिकंदर। लेकिन अब जरा देखिए सर का ये एक और डायलॉग मैं आपको बताता हूं। अमीरों से गरीबों की हड्डियां तो चबाई जा सकती हैं, लेकिन उनके घर की रोटियां वो नहीं चबा पाते। यह भी सर का डायलॉग है और फिल्म है हमसे ना टकराना।
अरे बाप रे,
अभी अभी हिंडनबर्ग के बारे में हम सुन रहे हैं, रेवोल्यूशंस के बारे में हम सुन रहे हैं। अब जरा थोड़े वो सवाल आने देते हैं, जरा इकोनॉमी और हिंडनबर्ग से जुड़े हुए सवाल भी लेते हैं। जी प्लीज।
नमस्कार शत्रुघ्न जी। प्रीति, आपसे सवाल इस बारे में कि आप सुन रहे होंगे आजकल बीते चौबीस तारीख से देखकर अभी तक आज छह तारीख हो गई है, हम अडानी का नाम सुन रहे हैं, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बारे में सुन रहे हैं, हम सुन रहे हैं कि किस तरह से सेबी, रिजर्व बैंक आज भी क्लैरिटी दे रहे हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है। सरकार को लेकर विपक्ष सवाल खड़े कर रहा है, लेकिन आपको क्या लगता है कि क्या वाकई में जानबूझकर इस मामले को उठाया जा रहा है, जब सरकार कह रही है, रिजर्व बैंक कह रहा है, सेबी कह रहे हैं कि सब कुछ ठीक है, शेयर बाजार अगर किसी भी कंपनी के गिरते हैं या उठते हैं ये सामान्य है, और इस पर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने भी कहा कि सब कुछ ठीक है, तो विपक्ष क्यों इस मुद्दे को इतना ज्यादा तूल दे रहा है?
आप प्रीति हैं ना?
जी
प्रीति जी, सबसे बड़ी बात कि विपक्ष जो मुद्दा उठा रहा है, तो एक तो आप भी मानेंगी, दुनिया मानती है कि ईमानदारी का होना बहुत ज़रूरी है और साथ ही साथ ईमानदारी का साफ साफ होता हुआ दिखना भी उतना ही ज़रूरी है। ऑनेस्टी और ट्रांसपेरेंसी दोनों को साथ चलना चाहिए। आज आपने कहा कि हिंडनबर्ग पे, चाहे आपने सेबी का जिक्र किया या आर बी आई का जिक्र किया, सरकारी संस्थाओं का जिक्र किया, इन सारी बात सरकार का जिक्र किया, ये लोग कह रहे हैं सब ठीक ठाक है।
सेबी, रिजर्व बैंक,
पहली बात, इनके इनके पास ऑप्शन क्या है कहने का, और क्या कहेंगे ये ठीक ठाक नहीं है तो औंधे मुंह गिर जाए, अभी आधा गिर चुके हैं, आधे औंधे मुंह और गिरे। ये ये कहना एक बार मैं कंप्लीट करनी है। दूसरी बात, आज के ज़माने में पहले ये तो साबित हो गया कि कम से कम आप लोग जो है गोदी सर्कल के नहीं हैं, हम लोग आज गोदी सर्कल के नहीं, इसलिए बात कर रहे हैं। ये बात बस कुछ लोगों में चल रही है, लेकिन बड़ी ज़बरदस्त चल रही है, ऐसी चल रही है कि आज देश देश में चारों तो आग लगी। कुछ लोगों का ऐसा ही मानना है कि शायद देश का सबसे बड़ा इतिहास का घोटाला अभी सामने आया है, ऐसा लोग कह रहे हैं बहुत जगह। मैं ये नहीं, मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा जब तक कि पूरी तरह इन्वेस्टिगेशन ना हो जाए और इन्वेस्टिगेशन ना हुआ होने दिया जाए, फेयर इन्वेस्टिगेशन। तो ठीक है, अगर सुप्रीम कोर्ट के जज के अधीन होता है कि आपका जे पी सी की मांग होती है, करने दीजिए। सांच वो तो पहले खुद कहते, हाँ वो पहले खुद कहते थे सांच पे आंच, पहले वो खुद कहते थे सांच को आंच के।
ठीक है, यही एक एक काउंटर क्वेश्चन है शत्रुघ्न जी, जे पी सी जे पी सी की मांग हो रही है, आपने भी कहा विपक्ष इस बात की मांग कर रहा है, हमारे यहाँ हमारे देश में जांच एजेंसियां हैं, जांच करेंगे, आपने भी कहा it's too early too early to say.
हमारी जांच एजेंसियां जिसने अट्ठानवे परसेंट जो है जांच एजेंसियां पिछले आठ साल में अट्ठानवे परसेंट जो उसने सिर्फ विपक्ष के ऊपर रेड किया, वो जांच एजेंसियां, क्रेडिबिलिटी कितनी है? सरकार कहती है, उनके सरकार के मुखिया ने भी लोगों ने कहा कि उन्होंने कहा था कि सब पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे हर साल, दो साल दो दो करोड़ रोजगार मिलेंगे। अभी तक तो आठ दूनी सोलह करोड़ अठारह करोड़ रोजगार मिल जाने चाहिए थे, अठारह लाख भी शायद नहीं मिले होंगे। तो ये जो कहते हैं क्रेडिबिलिटी का भी सवाल है।
आप कह रहे हैं कि आपकी बात पे यकीन है लोगों को, आपने खुद इतना तो आप भी आपके घर वाले ये मानते होंगे कि जहां अपोजिशन का कोई बोला मिला कुछ बात है कि सीधे उस पर रेड कर दो, रेड करवा दो। कैसे रेड हुआ है आपने देखा, सबने देखा है। और जबकि पचानवे परसेंट से ऊपर जो रेड्स हुए सिर्फ अपोजिशन पे हुए। आप बता दें रूलिंग में किसे हुआ हो। और दूसरी बात, रूलिंग में अगर किसी पे हुआ हो भी रहा था, जैसे ही उसने ज्वाइन कर लिया वो दूसरी पार्टी में गया और ज्वाइन करके फिर वापस रूलिंग में आ गया, केस ठंडे बस्ते में गया। तो क्रेडिबिलिटी का भी सवाल है आप जो कह रहे हैं। और दूसरी बात कि एक एक सवाल और सुनने में आता है, लोग कहते हैं साहब विदेशी कंपनी ने कह दिया, हिंडनबर्ग तो विदेशी कंपनी है, तो क्यों भाई मीठा मीठा गप गप कड़वा कड़वा थू थू। इसके पहले बोफस पे किसने कहा था? बोफस पे भी तो आप तो बोफस में तो बात हुई था,
नहीं नहीं, लेकिन ये तो फिर यहाँ के एक यहाँ के एक न्यूज़ प्लेटफॉर्म ने उसको उठाया था ना सर। और दूसरे मैं ये भी जानना चाहता हूं सर, हम्म अच्छा सर, एक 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 बात ये बताइए, अडानी को लेकर जो ये कहा जा रहा है कि असल में ये वामपंथियों की तरफ से किया जा रहा हमला, ये देश पे हमला है, ये अडानी पर नहीं, ये देश पर हमला है, इसको लेकर वो लोग जो ये कहते हैं उनको आप क्या कहते हैं?
तो यहाँ के न्यूज़ प्लेटफॉर्म उठा लिया है, आप लोगों ने उठा लिया, हम सब ने उठा लिया है। मैं उससे भी सहमत नहीं हूं, with due respect to madam Gandhi, उससे भी सहमत नहीं हूं जब कहा जाता था कि Indira is India and India is Indira. वो सब बात सही नहीं है। क्यों? हिंदुस्तान में आप जैसे लोग नहीं हैं, इतने अच्छे अच्छे लोग नहीं हैं, हमारे हिंदुस्तान में इतना बढ़िया बढ़िया काम नहीं हुआ है।
सर, भारतीय जनता पार्टी में भी रहे, Congress में भी रहे, टी एम सी में है, और इनका एक डायलॉग मैं आपको बताता हूं बेताज बादशाह से, कहते हैं हम वो पंडित हैं जो शादी भी कराते हैं और श्राद्ध भी। अब जरा मैं गौतम लाहिरी दा के पास आता हूं। गौतम दा, आपका सवाल क्या है?
नहीं, पहले तो दो छोटे छोटे सवाल है। एक तो है आपको माना जाता है बिहारी बाबू, तो आसनसोल के जीतने के बाद क्या आप अपने आप को बंगाली बाबू मानते हैं?
हम्म
और लोग मानते हैं, लोग मानते हैं मैं बिहारी बाबू भी हूँ, बंगाली बाबू, पर सही मायने में हिंदुस्तानी बाबू।
दूसरी बात, आपने जो दूसरी दूसरी छोटी सवाल है, आपने जो हिंडनबर्ग का सवाल उठाया, अभी जो चर्चा हो रही थी, बंगाल में बहुत सारे घोटाला के बारे में आजकल चर्चा है, तो उसमें बिहारी हो हिंदुस्तानी Shatrughan Sinha खामोश है?
नहीं, वो आप जो कह रहे हैं, जो घोटाला हुआ हो, एक तो मेरी जानकारी में नहीं था उस वक्त, लाया नहीं गया, बाद में आपके अखबारों के जरिए से आया, लेकिन उसका मैग्नीट्यूड, उसका वो इम्पैक्ट, उसका वो रूप, उसका वो विस्तार जो अभी आप देख रहे हैं कि आपको चार दिन के अंदर में देश के इन्वेस्टर्स का पैसा सेबी का जरिए हो कि आपको लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के जरिए हो कि और एजेंसी के जरिए जरिए आपका ग्यारह बारह लाख करोड़ और होता ही जा रहा है, और वो चार दिन के अंदर पांच दिन के अंदर हो गया। ये तो ऐसा घोटाला है, बहुत दर्दनाक, बहुत गंभीर, बहुत शर्मनाक घोटाला है ये करके। सर वो सब घोटाला जो था आपने कहा, वो आपको तो पता ही है बहुत छोटे लेवल का था सर इसके मुकाबले में। ये तो नेशनल लेवल का हो गया, इंटरनेशनल लेवल का हो गया। हा?
छोटे स्तर पर हो या बड़े स्तर पर, ठगी तो ठगी है।
ये तो दिनेश जी जो कहते हैं, जो मेरा डायलॉग बोलते हैं कि सो वो फिल्मों का अच्छा लगता है, मर्डर तो मर्डर है, चाहे बीस साल पहले हो दस साल पहले हो, ठीक है, ठगी ठगी है, बट एक डोमेस्टिक और एक, एक इंटरनेशनल लेवल, वहां पे कितने लोगों के सपनों पे आघात हुआ, कितने लोग बर्बाद हुए।
हम्म तो सर आपकी आपकी
वहां कुछ लोगों ने लूट मार की होगी, कुछ लोगों ने की है, जिसको हो रहा है जेल में भी हैं लोग, तो है ना जेल में, ठगी तो ठगी है, जेल में है ना, इनको तो, इनको तो ज़्यादा पता है सामने।
शत्रुघ्न सर,
तो यहाँ भी आने दीजिए, अगर गलती है, पाया गया, बचा क्यों रहे हैं, दबा क्यों रहे हैं, छुपा क्यों रहे हैं, सवाल मेरा ये।
कौन बचा रहा है?
Shatrughan सर की एक
कौन बचा रहा है
अरे प्रीति, आपको पता है कौन छुपा रहा है,
प्रीति, शत्रुघ्न सर की एक फिल्म है कौन छिपा रहा है, कालीचरण।
बताइए।
ताली बजाइए।
का, काली कालीचरण से एक और डायलॉग, कालीचरण का एक और डायलॉग सर का। आज के जमाने में तो बेईमानी ही एक ऐसा धंधा रह गया जो पूरी ईमानदारी से किया जाता है। आनंद जी, आपका सवाल क्या है?
शत्रु सर, आपने कहा कि दो हज़ार चौबीस में विपक्ष का पी एम उम्मीदवार कौन होगा या फिर पी एम कौन बनेगा जनता तय करेगी, लेकिन आठ नौ महीने पहले अगर हम जाएं तो दिन में तीन चार बार रोज़ ममता दीदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, अमित शाह हो या केंद्र की BJP सरकार, उनको कोसा करती थी, भले बी एस एफ का दायरा बढ़ाना हो या जो भी मुद्दे हो। लेकिन एक बैठक होती है राष्ट्रपति चुनाव के ठीक पहले जिसमें असम के मुख्यमंत्री रहते हैं, ममता दीदी रहती हैं, तस्वीरें भी सार्वजनिक की जाती हैं। उसके बाद ऐसा लगता है कि ममता बनर्जी के तेवर ढीले पड़ गए, उन्होंने हथियार डाल दिए। तो उन उस बैठक में क्या हुआ था जिसके बाद उनके तेवर ढीले पड़ गए और साथ ही साथ उसका रहस्य क्या, क्या चर्चा क्या हुई थी और क्या टी एम सी और ममता बनर्जी का जो नेशनल एम्बिशन है अब खत्म हो गया उस बैठक के बाद?
खेला होबे की महानायिका, खेला होबे की महान नायिका ममता बनर्जी के बारे में ऐसा कहना कि उसके तेवर ढीले पड़ गए हैं, या कई लोग कई बार कहते हैं कुछ डील हो गया है। अरे वो ममता बनर्जी हैं जहां हमारे भारतीय जनता पार्टी के दोस्तों ने, मित्रों ने वहां पे नारा दिया था, अब की बार दो सौ के पार, अब की बार दो सौ के पार, और उनके पैरों में चोट लगी थी। चोट कैसे लगी उस पर नहीं कहना चाहूँगा। चोट लगी, वो व्हील चेयर में बैठ के उन्होंने परखच्चे उड़ा दिए। धन शक्ति का, गन पावर, गुन power, money power, muscle power का जवाब और धन शक्ति का जवाब अपनी जन शक्ति से दिया और अपने नेतृत्व से दिया, अपनी लीडरशिप से दिया, अपनी क्रेडिबिलिटी से दिया, अपनी इंटीग्रिटी से दिया। और वो ममता बनर्जी जिस तरह से उन्होंने एकदम आज तक का सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए इस मामले में पॉलिटिकली विश्व नायिका बन गई, उनके बारे में ऐसा कहना ठीक नहीं है।
Shatrughan Sinha सर, वो लोग ये कहते हैं कि जिस बॉलीवुड का डंका बजता था, आजकल तो साउथ की फिल्में उसको काफ़ी काफ़ी पटकनी दे रही है। उधर चार पांच हिट हो जाती हैं, तब यहाँ बमुश्किल एक का नंबर आता है। आप कैसे देख रहे हैं सर इसको?
नहीं, बहुत अच्छा सवाल है आपका दिनेश, आपने बहुत ही एकदम दुखती रग पे हाथ रखा। इसलिए आज हम कहेंगे फिल्मों के मामले में कि बहुत हद तक लोग पठान की बहुत तारीफ कर रहे हैं और गुणगान कर रहे हैं कि इतने विरोध के बाद, गतिरोध के बाद कितने लोगों ने रोकने की कोशिश की, टोकने की कोशिश की, लेकिन आज पठान फिर से उस श्रेणी में अपने आप को ले आया जिस श्रेणी का बहुत दिनों से फिल्मों को अब मैंने नहीं देखी, मैंने नहीं देखी, ज़रूरी मैंने तो शोले मैंने तो शोले भी नहीं देखी जो मुझे ही ऑफर हुई थी, मैंने तो दीवार भी नहीं देखी है जो मुझे ही ऑफर हुई थी।
आपने देखी है सर फिल्म?
तो वो मतलब ही नहीं कि हम तो वो हलवाई हो चुके हैं, मिठाई बनाते हैं खुद खाते नहीं हैं। <laughs>
नहीं, लेकिन फिल्म इंडस्ट्री फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए बहुत सारे कंसर्न्स हैं और आपसे बेहतर कौन है उसको एड्रेस करने के लिए।
नहीं मैं
आइए जरा सवाल लेते हैं।
प्रतिभा मिश्रा है। मेरा सवाल आपसे ये है कि बॉलीवुड में हालिया ट्रेंड है बायकॉट बॉलीवुड, इस पर पहले तो आप क्या सोचते हैं? हर फिल्म से पहले हम ये ट्रेंड देख रहे हैं और बॉलीवुड इतना बटा हुआ क्यों नजर आता है दो धड़ों में? कोई भी इशू होता है हम देख रहे हैं दो वर्ग हैं, कोई नेपोटिज्म पे बात कर रहा है, कोई जो दो हज़ार चौदह से पहले तक पेट्रोल डीजल पर मुखर होकर बोलता था अब बोल नहीं रहा और अपने पुराने ट्वीट्स को डिलीट करता जा रहा है।
देखिए, फिल्मों में जो है बहुत सारे भयभीत लोग हैं और बहुतों को भयभीत कर दिया गया है। कई बार आप देखे होंगे कुछ लोगों के, कलाकारों के कुछ ट्वीट्स सिमिलर आते थे, सिमिलर यानी फुल स्टॉप और कॉमा भी वही होता था। क्योंकि हमने सुना कि हमारे कुछ फ्रेंड्स हैं, भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, आ, हम दो हमारे दो के अपने लोग हैं, या यूँ कहें one man show and two man army के अपने लोग हैं, वो लोग यहाँ से ट्वीट करके भेजते थे उन लोगों के यहाँ कि ये आप कल मॉर्निंग में या शाम को भी निकलवा दीजिए इसको, तो ऑफिस से रिलीज़ होता है। अब हो गया है, वहाँ भी डिवीजन हुआ है बहुत, आपने देखा हो उसके उसी बीच में हैशटैग और उसी बीच में सोशल मीडिया सामने। सोशल मीडिया को देखिए, कुछ भी कहिए आप डिनाई नहीं कर सकते हैं, बहुत पावरफुल मीडिया, सबको एक, एक ज़ुबान मिल गई है। आज सोशल मीडिया के ज़रिए आपको, हमें, किसी को भी जो चाहे वो कह सकता है, उसको तसल्ली होती है कि हम बोले, हमारे हमारी बात देखो, हम ऐसा बोल रहे हैं। तो सोशल मीडिया ने कई बार एक ख़ास ग्रुप के लोगों ने या ट्रोल आर्मी ने घाटा भी किया है, ऐसा नहीं कि नहीं किया है, लेकिन ट्रोल आर्मी की वजह से, फिल्म सोशल मीडिया की वजह से बहुतों का बहुत फ़ायदा भी हुआ है, सोसाइटी का फ़ायदा हुआ है। ऐसा नहीं कि कई बार अखबार या गोदी मीडिया जो नहीं कह, सो कॉल्ड गोदी मीडिया जो नहीं कह पाती है वो सोशल मीडिया कह देती है, तो बात तो आ जाती है, आपका प्रचार प्रसार तो ज़बरदस्त हो जाता है। इसलिए मैं कहूँगा इसमें कि इसमें बहुत ज़्यादा इससे करने, अभी थोड़ा हालात हाल, थोड़े हालात बेहतर हैं।
ये जो आप कह रहे हैं कि कुछ लोग भयभीत हैं, ये डरे हुए क्यों हैं सर? ये डरना एक चॉइस है या कंडीशन है?
ये चॉइस नहीं है, ये उनकी मजबूरी है और यहाँ का कंडीशन है।
जिस तरह से उनको लगता है पंगा लेके कहाँ जाएंगे, पिक्चर रुक जाती है। पिक्चर हम नहीं कर रहे राइट और रॉन्ग। कभी आपने सुना है किसी देश में कि पिक्चर रिलीज़ हो गई हो या पिक्चर रिलीज़ होने के कगार पे हो और उसको सेंसर सर्टिफिकेट मिल चुका हो, बाद में उसको मोबोक्रेसी, डेमोक्रेसी में मोबोक्रेसी सामने आता है और मोबोक्रेसी के आधार पे आप उस पिक्चर का फिर सेंसर सर्टिफिकेट वापस ले लेते हैं या कम कर देते हैं या काट। वे क्या मतलब है? कोई कलर तो हर कलर ऊपर वाले का कलर है भाई, चाहे गेरुआ हो चाहे हरा हो।
आपने कहा पंगा तो मुझे कंगना रनौत की याद आ गई, वो नेपोटिज्म का बहुत बार जिक्र करती है, उस पर आपका क्या विचार?
पंगा, वो लड़की अच्छी है, मैं उसकी तारीफ करता हूँ। पंगा बहुत कम लोगों ने तारीफ की, मैं बहुत तारीफ, मैंने बहुत कम लोगों ने फिल्मों में हमने तारीफ की क्योंकि वो सेल्फ मेड है, उसके अंदर स्ट्रगल करने की क्षमता है और उसने अपने आप को साबित किया है बगैर किसी गॉडफादर के, सही मानों में। तो मैं तो उसकी उस मामले में कदरदान हूँ। लेकिन बाकी बातें जो आप कर रहे हैं कि सो उसने जो बातें कही, या मैं उससे कायल नहीं हूँ, मैं उसकी बात नहीं करूँगा। लेकिन हाँ, सोशल मीडिया ने फिर आईना दिखाया, बहुत सारे सोशल मीडिया में आखिर देख लिए कि इतनी टैलेंटेड लड़की है और वो कंगना रनौत, उसके बावजूद आज उसको जहाँ होना चाहिए था मुंबई में, उस स्थान को नहीं ले पाई अभी।
लेकिन ये जो सर ये स्वर हैं आने वाले, ये जो तमाम तरफ से उभरते हैं, कहते हैं कि unity only can make a force formidable. तो इसमें भारत जोड़ो यात्रा में जब Shatrughan Sinha नहीं दिखाई देते तब भी लोग सोचते हैं कि क्यों नहीं दिखे वो।
अब देखिए, वो तो <laughs> भारत जोड़ो यात्रा का मैं तो कहूँगा हर को करना चाहिए, ऐसा उद्देश्य बहुत ठीक है कि हर जाति को, जात को, मजहब को, सबको साथ लेके चलो।
ठीक है सर, इसी से जुड़ा मेरा सवाल है। सबसे पहले बिहारी बाबू को बिहार की बेटी की ओर से प्रणाम। मेरा नाम अंजलि है।
प्रणाम।
सर, भारत जोड़ो यात्रा को लेकर सवाल है। राहुल गांधी के बारे में आपने कहा कि ये यात्रा एक क्रांति लेकर आई है, युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत है राहुल गांधी, लेकिन आपकी पार्टी की जो नेता है वो आपकी राय से सहमति नहीं रखती हैं क्योंकि उन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं बोला, निमंत्रण मिलने के बाद भी वो गई नहीं। तो भारत जोड़ने निकले राहुल गांधी विपक्षी पार्टियों को एकजुट क्यों नहीं कर पा रहे? आपकी राय, ममता बनर्जी की राय क्यों भिन्न है राहुल गांधी पर?
क्या नाम का आपने?
अंजलि नाम है सर।
अंजलि जी, बहुत अच्छा लगा। और मैं अपने बयान से, आप जानती हो चंद लोगों में से हूँ, दिनेश जी आप भी जानते होंगे, मैं कभी अपना बयान वापस नहीं लेता हूँ। अगर सही बयान मेरा छपता है तो हमेशा कायल रहता हूँ उस पर, मैं उस पर स्टैंड करता हूँ। मैंने कहा और आज भी मीन करता हूँ कि यात्रा बहुत सार्थक रही, बहुत पॉजिटिव माइंडसेट से देश को जोड़ने का, हिंदू मुसलमान ये लिंचिंग हो रहा है, ये जात के नाम पे, मजहब के नाम पे एक दूसरे को दूर करने की बात जो हो रही है वो सब हटो, आगे बढ़ो, देश का विकास करो, देश की आर्थिक उन्नति करो, एक गुट और एकजुट होकर करो। हमारे नेताओं को मैं जानता हूँ, हमें कहा गया, मैंने भी वो प्रोग्राम देखा था जब हमारे किसी स्पोक्स पर्सन ने कहा था कि वो हमारी बात से सहमत नहीं है, बट साथ साथ उन्होंने ये भी कहा था कि Shatrughan Sinha जी ने कहा है वो उनका निजी विचार था।
लेकिन सर अधीर रंजन चौधरी सर अधीर रंजन चौधरी Congress पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, वो कहते हैं मोमो कॉन्सेप्ट है, कोई मोमो गठजोड़ है, ममता बनर्जी बनाम नरेंद्र मोदी।
सही है, मैं निजी विचार दिया मैंने, मेरा कॉलेज।
ये नरेंद्र मोदी से डरती है ममता बनर्जी, इसीलिए कुछ भी खुलकर भारत जोड़ो यात्रा पर नहीं कह रही हैं। ऐसे तीखी टिप्पणी ममता बनर्जी को लेकर की जा रही है, उसके बाद भी आपकी राय इतनी पॉजिटिव राहुल गांधी Congress पार्टी को लेकर?
देखो ना अंजलि जी, ये पॉलिटिक्स में और शो बिजनेस में भी, लेकिन पॉलिटिक्स में ज़्यादा आपको बुकेज भी मिलेंगे, ब्रिक बैट्स भी मिलेंगे। अभी हमने कहा कि ममता बनर्जी के बारे में ऐसा बोलना, जो खैला हॉबे की महानायिका, उनके बारे में ऐसा बोलना कौन विश्वास करेगा? वो तो आयरन लेडी है with a very soft heart, लेकिन आयरन लेडी है वो करके, उनके बारे में कौन मानेगा? ट्राइड टेस्टेड सक्सेसफुल कहा मैंने। मैंने एक बात अपनी कंप्लीट कर लूँ अंजलि जी, उन्होंने कहा था मुझको कि Shatrughan Sinha के निजी विचार है, तो मैं सबके सामने कह रहा हूँ कि हाँ वो मेरे निजी विचार थे, लेकिन मेरी एक अच्छी आदत है या बुरी आदत है, मैं स्पेड को स्पेड कहता हूँ, काले को काला और सफ़ेद को सफ़ेद कहता हूँ। इसलिए मुझे लगा कि जो राष्ट्रहित में है, जैसे मैं भारतीय जनता पार्टी में था तो आप सबको याद होगा मैंने नोटबंदी के खिलाफ बहुत बात की थी, और सबसे ज़्यादा बात अगर किसी ने खिलाफ की थी नोटबंदी के तो हमने की थी कि देश का बेड़ा गर्क हो जा रहा है।
वैसे वैसे जो चलन चला हुआ है सर, आपने कहा मैं I call spade a spade and सफ़ेद को सफ़ेद काले को काला कहता हूं। अभी सियासत में आपके उधर बैठा हुआ कोई सुन लेगा ना पाले के दूसरी तरफ तो बोलेगा ये देखो रंग भेद को समर्थन देते हैं। अब ये जरा अब ये जरा अकू श्रीवास्तव जी के पास मैं आना चाहता हूं। अकू सर का सवाल, हालांकि अकू सर मैं एक डिस्क्लेमर दे दूं, सर के बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, देखता हूं सवाल कैसे पूछते हो।
मैं दोस्त क्या, इनका बड़प्पन है जो थोड़ा सा मान देते हैं ये। शत्रु भाई, आप ये बताइए कि उम्र के दौर में और जब चालीस साल आप राजनीति में लगभग कंप्लीट कर चुके हैं, ममता दी के साथ हैं, तो ममता दी ने आपको जो सपोर्ट किया और अब आप उनको उनकी जो इच्छा या बंगला बंगाल वासियों की जो इच्छा या देश की जो इच्छा अगर कहें तो ममता दी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए आप, क्योंकि एक ऐसा चेहरा है जो सभी दलों में स्वीकार हैं, सबसे बात कर सकते हैं। मैं आज भी मानता हूं कि भाजपा में आपके भी उतने ही संपर्क और अच्छे, आपके बेटे की शादी में प्रधानमंत्री गए थे और भी पार्टियों में आप खुद ही जिक्र कर रहे हैं। आप क्या क्या कर कर गुजरने को तैयार हैं ममता जी के लिए, उनको पी एम बनाने के लिए?
आप क्या क्या कर गुजरने के लिए तैयार हैं ममता बनर्जी जी को पी एम बनाने के लिए?
अकू श्रीवास्तव जी ने बातें कही हैं, मैं अकू श्रीवास्तव जी का बहुत बहुत मानता हूँ, बहुत विद्वान आदमी हैं ये, और मैं कहीं इंटरव्यू दे भी चुका हूँ इनको, बहुत इनको बहुत ज़माने से जानता हूँ। आपने पहली बात तो मेरी उम्र का जिक्र करते करते अब आगे निकल गया, अच्छा किया यहाँ लेडीज भी बैठी हुई हैं, उम्र का ज़्यादा जिक्र करते तो खामोखा इमेज थोड़ी मेरी ख़राब होती, तो अच्छा संभाल दिया आपने, उसको छेड़ा नहीं आपने। दूसरी बात आपने की प्रधानमंत्री का आ, हमारे बेटे की शादी में गए थे, तो उस पर वो मानता हूँ, मैं हमेशा एहसानमंद रहूँगा। ख़ास उसी शादी को अटेंड करने आए तो दोस्त हैं, पुराने दोस्त हैं, सब सहयोगी भी हम उनके रह चुके हैं और या वो हमारे रह चुके हैं, पुराने आए थे, मैं उनका बहुत एहसानमंद हूँ। इसी बात से जोड़ते हुए अक्कू जी आपकी बात पे आऊँगा कि मैं किसी निजी को बनाने वाला कौन हूँ। मैं इतना कोई आयरन मैन तो हूँ नहीं मैं कि किसी निजी को बना लूँगा प्रधानमंत्री।
ठीक है।
अब बनाने की क्षमता होती तो मैं खुद नहीं बन जाता। लेकिन हाँ, देश के किसी काम के लिए, अगर समाज को जोड़ने के लिए, कोई सार्थक काम करने के लिए, डेवलपमेंट के लिए, प्रोग्रेस के लिए या कंट्री के प्राइड के लिए मुझे जो भी करना हो, जितना सामर्थ्य हो, मुझसे जो भी चाहे आप करवा सकते हैं और मैं आपके साथ हूँ। इस मामले में साथ हूँ, साथ था, साथ रहूँगा। शुरू से मैं करता आया हूँ और अभी भी करने को तैयार।
तो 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 आप इस बार जब दो हज़ार चौबीस में लोगों को चुनाव मैदान में दिखेंगे तो पटना साहिब से दिखेंगे कि आसनसोल से दिखेंगे?
वक्त आने पे बता देंगे तुझे आसमां, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में। आने दीजिए, वक्त आने दीजिए।
आपने तो ये कहा था कि हम पटना साहब से बाहर कहीं नहीं जाना चाहते, ये भी आपने कहा था, और आप अपने कहे हुए से।
नहीं, वो मजबूरी थी। हाँ, बहुत सारे मित्रों को पता है, मैं सिर्फ ई वी एम मशीन पे ही नहीं कहूँगा, खेला हो गया, दूसरे टाइप का खेला हो गया वहाँ पे। वहाँ पे हमें पता था कि हमारे साथ खेल हो रहा है, कि हमें बहुत जल्दी थी और मुझे एक पार्टी चूज़ करनी थी और नेशनल पार्टी ही चूज़ करनी थी, इसलिए गया वहाँ पे। लेकिन हमें लोगों ने आगाह कर दिया था और मुझे विद ड्यू रिस्पेक्ट हमारे कुछ इलेक्शन कमीशन के फ्रेंड्स लोगों ने भी, आप जानते हैं हमारे कुछ फ्रेंड्स हर जगह हैं, उन लोगों ने बता दिया था कि वहाँ का तय हो चुका है।
सर अब आप थोड़ी सी मैं हिमाकत करूंगा और आपको अब खामोश रहना है। आप दुनिया को खामोश कराते हैं, मैं आपको खामोश करने के लिए।
खामोश।
<laughs> और ये आपके पास प्लेकार्ड होगा, इसमें एक तरफ यस लिखा हुआ है, एक तरफ नो लिखा हुआ है। वहां पे रैपिड फायर के कुछ सवाल होंगे, वो आपके सामने लेकर आऊंगा, आपको यस या नो में जवाब देना है बगैर बोले। और ये रहे रैपिड फायर के वो सवाल बगैर वक्त गंवाए। Shatrughan Sinha and five anchors, ये रहे वो सवाल जो अब यस या नो के नो के तौर पर जिनका जवाब हम देखेंगे। दो हज़ार चौबीस में नरेंद्र मोदी को सिर्फ ममता बनर्जी चुनौती दे सकती हैं, हां या ना? यह रहा सवाल। दो हज़ार चौबीस में नरेंद्र मोदी को सिर्फ ममता बनर्जी चुनौती दे सकती हैं, सर यस और नो? इसका मतलब कि विपक्ष का सबसे बड़ा चेहरा कौन? वो जो मैंने सवाल पूछा था उसका जवाब यहां मिल गया Shatrughan Sinha जी से। अब जरा रैपिड फायर में दूसरा दूसरा सवाल देखिए क्या है। क्या केंद्र सरकार ई डी सी बी आई जैसी एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है? यस और नो?
Yes again. लेकिन और हालांकि ममता दीदी ये भी कहती नजर आई कई बार कि केंद्र सरकार का जरूरी नहीं है कि हर बार हाथ होता हो, तो ये भी एक बात है जो यहां ध्यान में रखना चाहिए। अब अगले सवाल की तरफ चलते हैं हम। आर एस एस एक देशभक्त संगठन है, यस और नो? शत्रु सर, आर एस एस एक देशभक्त संगठन है, यस और नो? फिर दोहराता हूं, आर एस एस एक देशभक्त संगठन है। Shatrughan Sinha sir, yes और नो? ये है ये है Shatrughan Sinha. ये इनकी हाजिर जवाबी भी देखते जाइए, जहां इनको कुछ नहीं बोलना वहां भी कैसे बोल रहे हैं। अब अगले सवाल की तरफ आपको लेकर चलते हैं। अगला सवाल यह है, सर्जिकल स्ट्राइक झूठी थी? क्या सर्जिकल स्ट्राइक झूठी थी? यस और नो? क्या सर्जिकल स्ट्राइक झूठी थी? यस और नो? क्या सर्जिकल स्ट्राइक झूठी थी? यस और नो? और उन्होंने प्लेकार्ड ऊपर उठा दिया और उनका जो जवाब है वो भी वो बता रहे हैं। अगले सवाल की तरफ अब आपको ले चलता हूं। Rapid fire number five, Bharat Jodo Yatra में ममता बनर्जी को शामिल होना चाहिए था, यस और नो? भारत जोड़ो यात्रा में
खामोश।
और और वो जो कहते हैं कि यक्ष प्रश्न जो होता है जिसमें आपको आखिरकार रिएक्ट करना ही पड़ता है, ये वो सवाल था और उन्होंने प्लेकार्ड नीचे रख दिया है। भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होना चाहिए था ममता बनर्जी को कि नहीं, इसमें उन्होंने प्लेकार्ड, हालांकि इससे पहले इससे मुश्किल सवाल आए लेकिन उन्होंने प्लेकार्ड को घुमा दिया। आप जरा देखिए क्या है, भारत जोड़ो यात्रा के बाद ये अगला सवाल, अमिताभ बच्चन को भारत रत्न देना चाहिए क्या, हां या ना? अमिताभ बच्चन को भारत रत्न मिलना चाहिए या clear yes from Shatrughan Sinha. हालांकि अदावत की चर्चा भी लोग करते हैं, लेकिन आप यारी देख लीजिए कैसी है। भारत रत्न मिलना चाहिए। और अब अगला सवाल भी है क्या? अगला सवाल यह है, नीतीश कुमार दो हज़ार चौबीस से पहले फिर पलटी मारेंगे? नीतीश कुमार फिर पलटी नहीं मारेंगे? रिस्क ले रहे हैं शत्रु सर आप, खैर अभी बोलिएगा मत, आप रिस्क ले रहे हैं। और अगला सवाल यह रहा रैपिड फायर में, अगला सवाल ये, नरेंद्र मोदी अब तक के सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री हैं, नरेंद्र मोदी अब तक के सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री हैं, यस और नो? नरेंद्र मोदी अब तक के, ये ऑडियंस को थोड़ा सा नागवार या हैरानी भरा लगा, उसमें से नो, कुछ लोग ये कहने वाले रहे नो, उनके लिए सरप्राइजिंग है, लेकिन ये शत्रु सर का अपना जवाब है। अब जरा जल, जल्दी से, आप बहुत जल्दी से,
नहीं नहीं, लोग लो, लोकप्रिय हैं, लोकप्रिय। मैंने आपने कहा सबसे लोकप्रिय क्यों? अटल बिहारी वाजपेयी वगैरह नहीं थे क्या? जवाहरलाल नेहरू नहीं थे क्या?
बिल्कुल बिल्कुल आप अपना जवाब देने के लिए स्वतंत्र हैं सर, उसके लिए आपके पास रीजन होंगे। बहुत जल्दी से एक सवाल, क्योंकि हम बस आखिरी पड़ाव में।
सर अभी जो रैपिड फायर में आए तो आपने ममता बनर्जी पे आके जीरो इन कर लिया, इससे पहले आप लंबा लंबा घुमा रहे थे राहुल गांधी, नीतीश कुमार, तमाम नाम, ऐसा क्यों? इसीलिए मैंने कहा ये कंफ्यूजन हो रहा था।
वो पंकज जी उसमें, या झा जी, झा जी उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि उस सवाल का जवाब तो बेहतर वही दे सकती हैं ना। मैं ममता जी का, मैं उनके तरफ से स्पोक्समैन बनकर तो यहाँ सामने आया नहीं हूँ, मैं तो उनका एक मजबूत सिपाही बनकर आया हूँ, चाहे एक सिपाह सालार बनकर आया हूँ। तो इसका तो वही जवाब दे सकती हैं कि उनको जाना चाहिए था या नहीं गई तो किस लिए नहीं गई, या क्या आगे क्या सोच रही हैं, वो तो वो दे सकती हैं।
राइट। प्रदीप सरदाना सर के पास जाने वाला हूं, वो एक सवाल आपके लिए सोचकर बैठे हो, लेकिन उससे पहले ये ये बिटिया आपसे कुछ पूछना चाह रही है।
डन डन डन, हाँ हाँ,
हेलो सर, मैं रिदमा कुमारिया हूँ, मैं भी पत्रकारिता की ही स्टूडेंट हूँ।
Good, God bless.
Sir, आपने बात करी थी कि आप uh, आपने अपने बारे में बोला था कि आप कंपाउंडर तक का आपका नहीं था और आप हेल्थ में चले गए। uh, उसी तरीके से मेरा सवाल है कि आप मेरिटोक्रेसी में बिलीव करते हैं डेमोक्रेसी की जगह, जहाँ पे एक इंसान के मेरिट, उसकी सक्षम होने की कैपेबिलिटीज़ जो हैं, उसके बेसिस पे उन्हें बड़े बड़े पोजीशंस पे बना डाला जाए?
डेमोक्रेसी की वजह से कोई पद मिल जाना चाहिए या मेरिटोक्रेसी होना चाहिए, काबिलियत के आधार पर कोई पद मिले? सर,
मैं तो इनसे सहमत हूँ उनकी बात से। मेरिटोक्रेसी, मेरिट को ज़रूर वो अहमियत मिलनी चाहिए, ज़रूर मिलनी चाहिए, ज़रूर मिलनी चाहिए। बाकी संविधान में क्या प्रावधान है उस पर मैं कुछ नहीं बोलूँगा, मैं सहमत हूँ उससे, लेकिन आपकी बात से सहमत हूँ। मेरिट, आप भी किसी डॉक्टर के पास जाएंगी तो किसी उस डॉक्टर के पास जाएंगी ना जो बहुत काबिल हो, जो उसके अंदर मेरिट हो, तो वो तो बिल्कुल I agree with you, thank you.
Pradeep sir.
हाँ जी नमस्कार। मैं इतने सालों से आपको देख रहा हूँ, आप हमेशा जो है, मैंने ये नोटिस किया, मैं लिखता भी हूँ कहता भी हूँ कि आप हमेशा निर्भीक होकर बात करते हैं, कभी डरते नहीं, खुलकर बात करते हैं। हालांकि आज मैंने आपको देखा कि आप दो तीन बार डंडा घुमा गए, कुछ जगह संकोच भी किया। क्या राजनीति में आने के बाद आप में ये परिवर्तन आ रहा है या कुछ और कारण है, वो तो आप जानें। हालांकि मेरे पास सवाल बहुत से हैं लेकिन समय कम है, तो मैं दो सवाल आपसे, इस सवाल का जवाब तो आप दें, लेकिन साथ में और चाहूँगा कि जैसे आपके नाम परिवार में राम, लक्ष्मण, लखन, भरत, Shatrughan है, घर का नाम रामायण है, बेटे का नाम लवकुश है, तो आपने अपनी पत्नी का नाम वही क्यों नहीं रखा, श्रुत कीर्ति? क्योंकि आपने बदले सबके नाम, कोमल उनका जैसे पहले था।
हाँ हाँ हाँ, ये सवाल आपका, लेकिन यहाँ नाम नहीं बदल सका। लेकिन एक बात तो हुई, रामायण में राम को चौदह साल का वनवास हुआ था और ये इस इस रामायण में, आज के रामायण में जहाँ शत्रुघ्न फिलहाल राम बने हुए हैं, उसमें हमारी पत्नी को शादी से पहले ही चौदह साल का वनवास दे दिया था। यानी चौदह साल वक्त लगा डिसाइड करने में कि शादी करूं, क्योंकि मेरे साथ समस्या ये हो गई थी उस वक्त, ये समस्या नहीं थी किससे शादी करूं, मेरी समस्या ये थी कि किससे शादी ना करूं।
तो जिनसे जिनसे शादी नहीं की उनसे अभी भी आपका मिलना जुलना होता है कभी?
खामोश
अच्छा, लेकिन अब जो एक सवाल पूछता हूँ उसमें खामोश मत कहिए। अमिताभ बच्चन का जिक्र कई बार आया, आपकी दोस्ती को भी हम इतने सालों से देख रहे हैं, अदावत की बात भी हुई और कई बार यह आया कि आपकी दोस्ती बहुत अच्छी रही महमूद भाई के साथ के साथ जब आप रहते थे, मिलते जुलते थे, आप बहुत अच्छे दोस्त थे और स्ट्रगल भी आपने साथ किया, लेकिन जो बीच में खटास कई बार दिखती है उसका क्या कारण है?
जी।
यहाँ तक कि एक बार वो भी याद है कि जब आपको, हालांकि कुछ बात पुरानी हो चुकी है, कि अभिषेक बच्चन की शादी का कार्ड जब आपको भिजवाया गया किसी के माध्यम से तो आपने उसको लौटा दिया, तो ऐसा क्या कारण है इतनी अच्छी दोस्ती के बीच में खटास क्यों होती है बार बार?
देखिए, खटास होने के जो दो अच्छे दोस्त होते हैं, आपके साथ भी दोस्तों में हुआ होगा, वो कभी कभी जवानी का जोश होता है, स्टारडम का नशा होता है, अपना बड़ा भोलापन होता है हम लोगों का, तो ऐसी हरकतें हम लोग कर जाते हैं। और वो शादी का कार्ड नहीं लौटाया था हमने, हमने शादी की मिठाई लौटाई थी। मुझे लगता है मुझे भी ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे महसूस होता है कि नहीं करना चाहिए था ऐसा, उन्हें भी ऐसा नहीं करना चाहिए था। ये इतने पुराने दोस्त, और उन्होंने शुरू में हमें किसके कहने पे या कुछ लोगों के कहने पे हमें नहीं बुलाया था, बाद में उन्होंने महसूस किया। उसी तरह मिठाई हमने लौटा तो दिया, बाद में हमने महसूस किया कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था, पुराने दोस्त। और फिर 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 आखिर में ये कह के मैं अपनी बात को समाप्त समाप्त करूं कि छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नए दौर में लिखेंगे मिलकर नई कहानी। हम दोस्त जो हैं,
ये बड़ा कम होता है, ये बहुत कम होता है कि आप ये स्वीकारें कि आपसे क्या गलतियां कालांतर में हुई, क्या भूल हुई और क्या होना चाहिए था।
भूल हुई, भूल भूल
ये कोई बहुत बड़े दिल वाला ही कर सकता है। और आपका सर एक वो जो आपने क्रांति में आपने वो शेर कहा था कि हम अपनी लाशों से तारीख को आबाद रखें, वो लड़ाई लड़ें कि अंग्रेज हमें याद रखें। आपके किसी एक दमदार डायलॉग के साथ जो ये जनता चाहती है कि आप बोलें सर, मैं चाहूंगा कि इसको हम विराम दें। कौन सा डायलॉग सुनना चाहते हैं आप? छैनू सर, देखिए ये
उन्हीं की, नानक ने कहा दोनों ज्ञानी, एक ने कहा दूजे ने मानी, तो पहले उन्हीं के पास पे आ, आज ही गला खराब होना था। <laughs> आए तो कह देना छेनू आया था, बड़ी गर्मी है खून में तो बेशक आजा मैदान में, जो हसरत निकालनी हो निकाल ले, लेकिन आइंदा अगर मेरे किसी भी लड़के को हाथ लगाया तो मोहल्ले का मोहल्ला उड़ा के रख दूंगा मैं।
ये था। और आप लोग के कहने पे जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं।
क्या बात, क्या बात। बहुत ही साफ गोई के साथ हमसे बातचीत करने के लिए और इतने धैर्य और इत्मीनान के साथ हमारे साथ बने रहने के लिए आपका वक्त बहुत कीमती है। बहुत धन्यवाद सर, आपने वक्त निकाला, हमारे साथ जुड़े।
Thank you.